Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित समस्त प्रतियोगी परीक्षाएं जैसे कि RAS first grade, second grade, REET, Rajasthan Patwar, Rajasthan police constable, SI, ग्राम सेवक, राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी एवं अन्य सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए राजस्थान से संबंधित दोस्तों लोक देवी और लोक देवता से संबंधित टॉप 100 प्रश्न आज आपके लिए लेके आया हूं, जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से अत्यंत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। दोस्तों, ये एक प्रकार के आपके लिए क्रीम है, ठीक है, और एक प्रकार का मास्टर वीडियो भी है। एक ही टॉपिक के आपको 100 प्रश्न दिए जाएंगे, तो दोस्तों प्रश्न बाहर कहाँ जाएगा। इन 100 प्रश्नों को देखने के बाद में आपको और कोई प्रश्न पढ़ने की जरूरत है बिल्कुल भी नहीं है। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। दोस्तों, ये 100 के 100 प्रश्नों का आपको टेस्ट देना है, ठीक है। और, और भी आप जैसे और भी टॉपिक हैं उनके अगर आप 100 100 प्रश्न देखना चाहते हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा टॉपिक वाइज टॉप 100 क्वेश्चन, वहाँ पे ये फोल्डर बना हुआ है इस नाम से, तो आप वहाँ जाके सारे के सारे टॉपिक के जो 100 100 प्रश्न हैं वो ज़रूर देखिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला प्रश्न, पहला प्रश्न देखिए, तेजाजी के जन्म स्थल का नाम है। तो तेजाजी का जन्म स्थल है वो कौन सा है? तो वो है खड़नाल, ठीक है, खड़नाल या खरनाल आप बोल सकते हैं। तो इसका बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। तेजाजी का जन्म है वो खड़नाल नागौर में एक जाट परिवार में हुआ था। इनकी पत्नी का नाम था दोस्तों पेमल दे, ठीक है। और तेजाजी अपनी पत्नी को लाने के लिए सुरसुरा पर सुरसुरा, ठीक है, एक गांव है दोस्तों अजमेर के अंदर, ठीक है, वहां लाने के लिए गए थे। और वहीं पे दोस्तों सुरसुरा अजमेर नामक गांव में लाछा गुजरी की महिलाओं को गायों से बचाते हुए घायल हो गए थे और उनकी दोस्तों मृत्यु हो गई थी, ठीक है, एक सांप काटने से। ये भी आपको इसमें याद रखना है। देखिए आपको तीन इसमें याद रखनी है। देखिए इनका जो ससुराल है वो है दोस्तों पनेर, पनेर अजमेर के अंदर, ठीक है। और इनकी मृत्यु कहाँ पर हुई थी? सुरसुरा अजमेर में हुई थी। और इनका जन्म कहाँ हुआ था? खड़नाल नागौर में। तो ये आपको इसमें याद रखना है। तो इसमें बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, राजस्थान में सर्वाधिक महत्वपूर्ण लोक देवता माने जाते हैं, तो कौन से माने जाते हैं सर्वाधिक महत्वपूर्ण लोक देवता? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों तेजाजी, ठीक है। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, इसमें तीन नंबर का प्रश्न है, राजस्थान की एकमात्र देवी जिसकी खंडित मूर्ति की पूजा की जाती है। तो देखिए खंडित मूर्ति की जो पूजा है वो दोस्तों शीतला माता की की जाती है, ठीक है, शीतला माता की पूजा की जाती है खंडित मूर्ति के रूप में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है सौ नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, यह आपको इसमें याद रखना है। देखिए शीतला माता का मंदिर चाकसू में सील की डूंगरी पर स्थित है, जहां प्रतिवर्ष शीतला अष्टमी यानी कि चैत्र कृष्ण अष्टमी को मेला भरता है और शीतला माता चेचक निवारक देवी भी मानी जाती है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। और शीतला माता का जो वाहन है वो दोस्तों गदा, गदा होता है, गदा, ठीक है, और पुजारी है वो कुमार जाति का होता है। तो, तो इसमें छह नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है चार नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए उस स्थान को चिन्हित कीजिए जो किसी भी प्रकार से तेजाजी से संबंधित नहीं है। तो दोस्तों तेजाजी से संबंधित इनमें से कौन सा स्थान है वो नहीं है। तो देखिए परबतसर, परबतसर के अंदर दोस्तों तेजाजी का मेला भरता है, आप सभी को पता है, ठीक है। सुरसुरा अजमेर में इनकी मृत्यु हुई थी और खड़नाल नागौर में इनका जन्म हुआ था। तो ये तीन स्थान हैं, ये तो दोस्तों तेजाजी से संबंधित हैं, पिचियाक है ये संबंधित नहीं है। तो अपना राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। पांच नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए निम्नलिखित में से गलत युग्म को चिन्हित कीजिए। तो यहाँ पे देखिए शीला देवी आमेर, ठीक है, सचियाय माता ओसिया जोधपुर, सकराय माता सीकर और करणी माता देशनोक। अब अपने को बताना है कि इनमें से कौन सा एक है दोस्तों गलत दे रखा है। तो यहाँ पे देखिए सकराय माता, ठीक है, कौन सी माता? तो दोस्तों सकराय माता यहाँ पे गलत दे रखा है, यहाँ पे सकराय माता सीकर दे रखा है, ठीक है, जो कि अपना इसमें गलत हो जाएगा। देखिए सकराय माता का जो मुख्य मंदिर है वो उदयपुर वाटी झुंझुनू में है और ये खंडेल वालों की कुलदेवी है, ठीक है, यह आपको इसमें याद रखना है। देखिए अकाल के समय साग सब्जियां उत्पन्न की थी, इसलिए इसे शाकंभरी माता भी कहते हैं, ये भी आपको इसमें याद रखना है। तो उदयपुर वाटी झुंझुनू होना चाहिए था यहाँ पे, लेकिन सीकर दे रखा है, जो कि अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि ये गलत है। आगे देखिए सिक्स नंबर का प्रश्न है। देखिए दोस्तों सौ के सौ प्रश्न आपको देखने हैं, तभी मजा आएगा आपको। और मैं गारंटी के साथ कहता हूं अगर आपने सौ प्रश्न देख लिए तो दोस्तों आपको दोबारा ये टॉपिक पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि मैं साथ में दोस्तों पूरा टॉपिक क्लियर करते हुए चलूंगा। आगे देखिए किस लोक देवता की पत्नी सती नहीं हुई? तो कौन से लोक देवता की पत्नी है वो सती नहीं हुई? तो देखिए यहाँ पे जो हड़बू जी हैं, हड़बू जी की पत्नी है वो दोस्तों सती नहीं हुई थी। बाकी देखिए तेजाजी, पाबूजी और गोगा जी इनकी पत्नियां हैं वो दोस्तों सती हुई थी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है ए नंबर का जो ऑप्शन है वो बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों इसमें सात नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन है राजस्थान के लोक देवताओं से संबंधित नहीं है? तो कौन सा कथन है वो राजस्थान के लोक देवता से संबंधित नहीं है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों सर्पदंश से मुक्ति के लिए गोगा जी की पूजा की जाती है, बिल्कुल सही है।
पाबूजी राठौड़ को ऊंटों का देवता माना जाता है, ये भी दोस्तों इसमें बिल्कुल सही है। देव बाबा का मंदिर है वो भरतपुर के नंगला जहाज गांव में है, तो दोस्तों ये भी सही है। चौथा, अब देखिए तीन सही है तो इसका मतलब चौथा है, इसमें ऑटोमेटिक गलत होगा। यहाँ पे देखिए भूरिया बाबा चारणों का प्रमुख देवता है, ये इसमें गलत हो जाएगा। तो the number का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर है, ठीक है, क्योंकि ये गलत है। नेक्स्ट है, आगे देखिए दोस्तों इसमें निम्नलिखित में से गलत युग्म की पहचान कीजिए। तो देखिए गलत युग्म का पहचान करना है अपने को कौन सा इसमें। तो देखिए शीला देवी का मंदिर है वो कहाँ पर है, तो आमेर, यानी कि आमेर को आम्बेर भी बोलते हैं, ठीक है, तो ये पहला इसमें सही है। दूसरा देखिए सकराय माता, मैंने अभी आपको बताया था उदयपुर, उदयपुर वाटी झुंझुनू, ठीक है, खंडेल वालों की कुलदेवी, तो ये भी इसमें सही है। शीतला माता यहाँ पे डूंगरपुर दे रखा है जो कि गलत दे रखा है। शीतला माता कहाँ पर है, शीतला माता का मंदिर तो ये जयपुर में है। कहाँ पर है, जयपुर में। और सचिया माता का मंदिर ओसिया जोधपुर में है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर छह नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों नाइन नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से राजस्थान के किस लोक देवता को रबारी जाति के लोग पूजते हैं? तो दोस्तों रबारी जाति के लोग हैं वो पाबूजी को पूजते हैं, और रबारी जाति है ये ऊंट पालने वाली जाति होती है, ठीक है, और इसको इनको रबारी को रायका भी बोलते हैं, ठीक है। और ऊंटों का देवता कौन है, तो वो है पाबूजी। तो ये पाबूजी को दोस्तों अपना लोक देवता मानते हैं, रबारी जाति, रायका जाति या देवासी, आप इनको कुछ कुछ भी बोल सकते हैं, ठीक है। तीन नाम याद रखने हैं, रायका, रबारी, देवासी, ठीक है, एक ही है तीनों, ठीक है, और ये तीनों ऊंट पालने वाली जाति है, एक ही है जाति, ठीक है। और पाबूजी को प्लेग रक्षक का देवता भी कहा जाता है। आगे देखिए दोस्तों दस नंबर का प्रश्न है, लांगुरिया गीत निम्न में से किस देवी से संबंधित है? तो दोस्तों लांगुरिया गीत सबको पता है दोस्तों, कैला देवी, नाम तो सुना ही होगा आपने, करौली में मंदिर है कैला देवी का। और दोस्तों वहीं पर जो उनकी कैला देवी की आराधना में ही दोस्तों ये गीत गाया जाता है, कौन सा? लांगुरिया गीत, ठीक है, याद रखना, ठीक है। और चैत्र शुक्ल अष्टमी को यहाँ पे लक्खी मेला भी बढ़ता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कैला देवी, बे नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों इसमें ग्यारह नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे राठौड़ राजवंश की कुलदेवी के रूप में भी जाना जाता है? तो दोस्तों किसे जाना जाता है, तो ये तो सबको पता होगा दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें नागणेची माता, ठीक है, नागणेची माता। तो इसमें बे नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों इसमें बारह नंबर का प्रश्न है, शीतला माता का मुख्य मंदिर कहाँ स्थित है? तो दोस्तों कहाँ पर है शीतला माता का मंदिर? तो दोस्तों चाकसू जयपुर में है, तो इसमें बे नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों इसमें तेरह नंबर का प्रश्न है, किस लोक देवता की पत्नी उनकी मृत्यु के बाद सती हो गई। तो दोस्तों सती है ये, ठीक है, सती हो गई, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों तेजाजी। तेजाजी की पत्नी है वो, इनकी मृत्यु के बाद में तेजाजी के साथ में सही, सती हो गई थी। तो इसका सही नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चौदह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए बीजासन माता का मंदिर किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों बीजासन माता का जो मंदिर है वो कौन से जिले में स्थित है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? वो है इसमें बूंदी जिले में है दोस्तों बीजासन माता का मंदिर, ठीक है। इंद्रगढ़ में स्थित होने के कारण इंद्रगढ़ माता का मंदिर भी इसको बोलते हैं। किसको? बीजासन माता को। तो इसमें the number option right answer. पंद्रह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए इनमें से सही सुमेलित नहीं है, तो कौन सा इसमें सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे देखिए अंबा माता उदयपुर बिल्कुल सही है, भद्रकाली माता हनुमानगढ़ ये भी बिल्कुल सही है, केवाय माता नागौर ये भी इसमें बिल्कुल सही है, जोगणिया माता यहाँ पे अलवर दे रखा है, ठीक है, जिलानी माता है अलवर में, लेकिन जोगणिया माता है ये दोस्तों कहाँ पर है? तो ये भीलवाड़ा में है। कहाँ पर है? भीलवाड़ा में। तो इस प्रश्न का राइट आंसर the number का ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि ये सही सुमेलित नहीं है। सोलह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए निम्न में से किस लोक देवता को काला और बाला का देवता भी कहा जाता है? तो दोस्तों काला और बाला का देवता है ये किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है दोस्तों तेजाजी को। किसको कहा जाता है? तेजाजी को दोस्तों आ, काला और बाला का देवता भी कहा जाता है, ठीक है। तो इसमें ब नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों इसमें सत्रह नंबर का प्रश्न है, करणी माता की इष्ट देवी थी। तो दोस्तों करणी माता की जो इष्ट देवी थी वो कौन थी? तो वो है दोस्तों तेमड़ा राय माता जी, यानी कि तेमड़ा राय देवी, ये दोस्तों करणी माता की इष्ट देवी थी। तो इसका राइट आंसर छह नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अट्ठारह नंबर प्रश्न है, पाबूजी के पवाड़े रेबारी जाति के द्वारा किस वाद्य यंत्र के साथ में गाए जाते हैं? तो दोस्तों जो लोक देवता पाबूजी हैं इनके जो पवाड़े होते हैं ये दोस्तों रेबारी जाति के लोग गाते हैं, और कौन से वाद्य यंत्र के साथ में, यानी कि पवाड़े मतलब आप फड़ बोल सकते हो, जैसे कि पाबूजी की जो फड़ है वो सबसे लोकप्रिय फड़ मानी जाती है, ठीक है। और ये दोस्तों जो फड़ है, ठीक है, यहाँ पे जो पवाड़े है, ठीक है, पवाड़े या फड़, ये कौन से वाद्य यंत्र के साथ में, तो माठ वाद्य यंत्र के साथ में ये दोस्तों गाए जाते हैं। माठ का मतलब क्या होता है कि बड़े मटके की तरह का एक वाद्य यंत्र होता है, ठीक है, यानी कि पवाड़े मतलब इसमें भजन होते हैं, ठीक है। सॉरी, इसमें देखना, एक तो है फड़, ठीक है, और एक है दोस्तों इसमें फवाड़े। तो मैं आपको दोनों की चीज़ है वो मैं आपको बता देता हूँ। फवाड़े का मतलब होता है भजन, और ये भजन है ये दोस्तों जो रबारी जाति है इनके द्वारा ये गाए जाते हैं। और इसमें कौन से वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है, तो माठ का, ठीक है, माठ है या माठ आप इसको बोल सकते हो, ये बड़े मटके की तरह होता है, ठीक है। तो इसमें ये तो हो गया फवाड़े, ठीक है। और जो फड़ है, फड़ है ना, जो पाबूजी की फड़, वो सबसे लोकप्रिय फड़ है। और भील जाति के भोपों द्वारा जो फड़ है वो दोस्तों भील जाति के भोपों द्वारा दोस्तों ये गाई जाती है। और रावण हत्ता वाद्य यंत्र का इसमें प्रयोग किया जाता है, ठीक है। ये मैंने आपको दोनों अलग-अलग बता दिए हैं, फवाड़े और फड़ दोनों आपको याद रखना है। और फड़ में तो वाद्य यंत्र रावण हत्ता, और पवाड़े इसका मतलब होता है भजन, और इसमें दोस्तों माठ वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। समझ में आ गया? अब देखिए आगे सौ के सौ प्रश्न देखने हैं आपको, हिम्मत मत हारना। आगे देखिए, गोगा जी की शीर्ष मेडी स्थित है। तो दोस्तों गोगा जी की जो शीर्ष मेडी है वो कहाँ स्थित है? तो ये दोस्तों ददरेवा में है। कहाँ पर है? ददरेवा में स्थित है शीर्ष मेडी। आगे देखिए दोस्तों, इसमें 20 नंबर का प्रश्न है, जोधपुर में राठौड़ों की देवी जिसकी 18 भुजाएं हैं वो कौन सी है? तो वो है दोस्तों नागणेची माता। कौन सी है दोस्तों? वो है नागणेची माता। The number का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, इक्कीस नंबर प्रश्न है, राजस्थान में ऊंट बीमार होने पर किस देवता की पूजा की जाती है? तो वो है दोस्तों पाबूजी की पूजा की जाती है। छह नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, पाबूजी को अवतार माना जाता है। किसका अवतार माना जाता है दोस्तों पाबूजी को? ठीक है, तो आप सभी को पता है दोस्तों पाबूजी को है वो लक्ष्मण जी का अवतार माना जाता है। किसका? लक्ष्मण जी का अवतार माना जाता है पाबूजी को। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। पाबूजी का जन्म है वो कोलूमंड जोधपुर में हुआ था। पिता का नाम था दांदल और माता का नाम था कमलादे और पत्नी का नाम था फूलमदे, यानी कि फूलमदे या सुप्यार दे, आप दोनों में से कुछ भी बोल सकते हैं, ठीक है। और ये अमरकोट की राजकुमारी थी और पाबूजी की घोड़ी का नाम था केसर कालमी, ठीक है। आगे देखिए तेईस नंबर प्रश्न है, लूले लंगड़े और लकवाग्रस्त लोगों को स्वास्थ्य लाभ प्रदान करती है, तो वो कौन सी माता प्रदान करती है? लूले लंगड़े और लकवाग्रस्त लोगों को स्वास्थ्य लाभ प्रदान करती है तो वो कौन सी माता करती है? तो वो है दोस्तों कौन सी? तो आवरी माता। ब नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, आवरी माता, ठीक है। आवरी माता का मंदिर कहाँ पर है? तो दोस्तों निकुंभ चित्तौड़गढ़ में इनका मुख्य मंदिर स्थित है। बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर। चौबीस नंबर प्रश्न है, देखिए रानी सती का मंदिर किस जिले में स्थित है? तो रानी सती का मंदिर है ये दोस्तों आप सभी को पता है झुंझुनू में है। कहाँ पर है? झुंझुनू में है। देखिए इनका नाम नारायणी बाई था और झुंझुनू में प्रतिवर्ष भाद्रपद कृष्णा अमावस्या को रानी सती का मेला लगता है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। तो द नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों, ददरेवा और गोगामेडी के बाद गोगा जी का तीसरा प्रसिद्ध तीर्थ स्थल गोगा जी की ओल्डी कहाँ स्थित है? तो दोस्तों गोगा जी की ओल्डी कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों सांचौर जालोर के अंदर गोगा जी की ओल्डी स्थित है। ठीक है, तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, इसमें 26 नंबर प्रश्न है, करौली में केला देवी का मंदिर किस नदी के किनारे स्थित है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। करौली में केला देवी का मंदिर है, ये कौन सी नदी के किनारे स्थित है? तो वो है दोस्तों काली सिल नदी। देखिए काली सिंध नहीं है, काली सिल नदी के किनारे केला देवी का मंदिर है वो बना हुआ है। और यहाँ पर चैत्रक शुक्ल अष्टमी को लक्खी मेला भरता है और लांगुरिया गीत भी दोस्तों इसी देवी की आराधना में गाया जाता है। छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट आगे देखिए, किस देवी के मंदिर के सामने बोहरा की छतरी है जहां पर पुजारी झाड़ू फूंक द्वारा विविध रोगों का निवारण करता है? किस देवी के मंदिर के सामने बोहरा की छतरी है जहां पर पुजारी झाड़ू फूंक द्वारा विविध रोगों का निवारण करता है? तो वो है दोस्तों केला देवी। ठीक है, केला देवी के मंदिर में। तो इसका राइट आंसर द नंबर का जो ऑप्शन है वो बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, इसमें 28 नंबर प्रश्न है, करणी माता का बचपन का नाम क्या था? तो दोस्तों रिद्दुबाई। ठीक है, रिद्दुबाई या रिद्दीबाई, आप दोनों में से कुछ भी बोल सकते हैं। ठीक है, करणी जी का बचपन का नाम था रिद्दुबाई और इनका जन्म है वो जोधपुर जिले के सुआप गांव में हुआ था। ठीक है, करणी माता बीकानेर के राठौड़ राजवंश की कुलदेवी है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए, बीकानेर के राठौड़ राजवंश की कुलदेवी है तो वो कौन सी है? तो वो है दोस्तों करणी माता। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, ग्वालों के देवता के रूप में विख्यात है। तो दोस्तों ग्वालों के दे, ग्वालों के देवता के रूप में विख्यात है तो दोस्तों कौन है? तो वो है देव बाबा। और देव बाबा का मंदिर कहाँ पर है? तो दोस्तों नंगला जहाज भरतपुर में देव बाबा का मुख्य मंदिर है, जहाँ प्रतिवर्ष दो बार मेला भरता है। ठीक है, ये भी आपको इसमें याद रखना है, देव बाबा। ठीक है, आगे देखिए इकतीस नंबर प्रश्न है, तल्लीनाथ जी का मंदिर है वो स्थित है, तो कहाँ पर स्थित है तल्लीनाथ जी का मंदिर? तो ये तो आप सभी को पता होगा दोस्तों, तल्लीनाथ जी का जो मंदिर है वो पांचोटा गांव जालोर में स्थित है। ठीक है, पांचोटा गांव जालोर में स्थित है तल्लीनाथ जी का मंदिर है। तल्लीनाथ जी का मूल नाम था दोस्तों गांगदेव राठौड़। ठीक है, गांग देव राठौड़, ठीक है, याद रखना। तल्लीनाथ जी का मूल नाम था गांगदेव राठौड़। वे शेरगढ़, शेरगढ़ जो जोधपुर में शेरगढ़ है ना, तो शेरगढ़ ठिकाने के शासक थे। गुरु जालंधर नाथ की से दीक्षा लेकर ये तल्लीनाथ कहलाए थे, ठीक है। तो है नंबर ऑप्शन सही उत्तर। बत्तीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से किस देवता की फड़ सबसे प्राचीन व सबसे लंबी है? तो दोस्तों कौन से लोक देवता की फड़ है वो सबसे प्राचीन एवं सबसे लंबी है? तो वो है देवनारायण जी की फड़। देवनारायण जी की फड़ है वो दोस्तों गुजर भोपों के द्वारा गाई जाती है और इसमें जंतर वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है। उन्नीस सौ बानवे में इस फड़ पर डाक टिकट भी जारी हुआ था, ठीक है। और देवनारायण जी की फड़ है वो सबसे प्राचीन एवं सबसे लंबी चित्रित फड़ है, ठीक है। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए तैंतीस नंबर प्रश्न, केहर कल्याण शेषबाग, केहर कल्याण शेषनाग का अवतार नामों में से कौन से लोक देवता जाने जाते हैं? तो दोस्तों कौन से लोक देवता जाने जाते हैं? तो वो है कल्ला जी जाने जाते हैं। वीर कल्ला जी है, ये केहर कल्याण शेषनाग का अवतार के नामों से जाने जाते हैं, ठीक है। आपको इसमें याद रखना है। कल्ला जी कौन थे? तो देखिए मेड़ता के आस सिंह के पुत्र और मीराबाई के भतीजे थे। कल्ला जी अकबर के विरुद्ध जयमल के कंधे पर, जयमल को कंधे पर बिठाकर युद्ध करते हुए दोस्तों वीर गति को प्राप्त हुए थे और इन्हें चार हाथों वाले देवता भी कहा जाता है, ठीक है। The number option सही उत्तर। चौंतीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से तेजाजी का समाधि स्थल है। तो दोस्तों तेजाजी का समाधि स्थल है वो कौन सा है? तो वो है, मैंने अभी आपको बताया था, आपको देखिए पनेर जो अजमेर में पड़ता है, वहाँ पे इनका ससुराल था और इनकी मृत्यु है वो दोस्तों सुरसुरा अजमेर में हुई थी। तो इसका बे नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों इसमें पैंतीस नंबर प्रश्न है, पाबू जी की घोड़ी है। तो दोस्तों पाबू जी की घोड़ी का नाम क्या था? तो केसर कालमी। क्या नाम था? केसर कालमी पाबू जी की घोड़ी का नाम था। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आप सभी को पता है कि मारवाड़ में ऊंट लाने का श्रेय है वो दोस्तों पाबू जी को ही जाता है, ठीक है। आगे देखिए छत्तीस नंबर प्रश्न है, रामदेव जी का जन्म है वो जन्म स्थान है तो वो कौन सा है? तो राम जी का, रामदेव जी का जो जन्म स्थान है वो दोस्तों उंडो कश्मीर, ठीक है। और उंडो कश्मीर कहाँ पर है? तो ये बाड़मेर जिले में है। वहाँ पर दोस्तों रामदेव जी का जन्म हुआ था। बे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए राठौड़ राजवंश की कुलदेवी का नाम बताइए। तो दोस्तों राठौड़ राजवंश की कुलदेवी का नाम है नागणेची माता। तो इसमें छह नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, इसमें अड़तीस नंबर प्रश्न है, तेजाजी के चबूतरे को थान तथा पुजारी को क्या कहा जाता है? यहाँ पे देखिए बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तेजाजी के चबूतरे को तो थान कहते हैं, लेकिन पुजारी को क्या कहते हैं? चार ऑप्शन आपके सामने हैं। तो दोस्तों पुजारी को बोलते हैं घोड़ला। क्या बोलते हैं? घोड़ला। छह नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए उनचालीस नंबर प्रश्न है, तेरह ताली नृत्य किस लोक देवता की भक्ति में किया जाता है? तो दोस्तों ये रामदेव जी के मेले में यह नृत्य किया जाता है और इसमें टोटल तेरह मंजीरे हैं वो यूज होते हैं। ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। कामड़ जाति की महिलाओं द्वारा यह नृत्य किया जाता है। The number का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, इसमें चालीस नंबर प्रश्न है, खेजड़ी वृक्ष राजस्थान के किस लोक देवता का प्रतीक है? खेजड़ी वृक्ष राजस्थान के किस लोक किस लोक देवता का प्रतीक है? तो वो है दोस्तों गोगा जी का। ठीक है, तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, इसमें इकतालीस नंबर प्रश्न है, कामड़िया पंथ की स्थापना किसने की? तो दोस्तों बाबा रामदेव जी ने। ठीक है, जो अपना वो बाबा रामदेव वो वाला नहीं है जो योग वाला, ठीक है, बाबा रामदेव जी वो योग वाला की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, यहाँ पे जो अपने रामदेव जी, ठीक है, जो लोक देवता थे उनकी बात कर रहा हूँ। ठीक है, इन्होंने दोस्तों कामड़िया पंथ की स्थापना की थी। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे आगे देखिए <coughs> बयालीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा युग में गलत सुमेलित है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तो यहाँ पे देखिए पाबूजी का जन्म है वो कोलूमंड जोधपुर में हुआ था। तेजाजी का जन्म है वो खरनाल खरनाल में हुआ था। ठीक है, और मल्लीनाथ जी का जन्म है वो दोस्तों गागरोन में हुआ था। और रामदेव जी का जन्म है ये दोस्तों कहाँ पर हुआ था? ठीक है, तो ये तो आप सभी को पता होगा दोस्तों, जो रामदेव जी का जन्म है वो उंडू कश्मीर बाड़मेर में हुआ था। यहाँ पे रामदेवरा गलत दे रखा है, तो अपना the number का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सॉरी देखिए मल्लीनाथ जी, मल्लीनाथ जी का भी दोस्तों इसमें देखिए गागरोन है वो गलत दे रखा है। ठीक है, मल्लीनाथ जी का जन्म है वो दोस्तों कहाँ पर हुआ था? तो ये बाड़मेर में हुआ था। ठीक है, और ये मारवाड़ के राठौड़ राजा थे, तो ये इसमें दोनों गलत हो जाएंगे ये। ठीक है, तो यहाँ पे ए और ब दोनों सही है। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों तियालीस नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए राठौड़ राजवंश की कुलदेवी कौन है? तो राठौड़ राजवंश की कुलदेवी है वो कौन सी है? तो वो है इसमें नागणेची माता। कौन सी? नागणेची माता, ठीक है। तो इसका राइट आंसर सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन राजस्थान में लोक देवी के रूप में पूज्य नहीं है? तो कौन राजस्थान में लोक देवी के रूप में पूज्य नहीं है? तो वो है दोस्तों मीरा माता, ठीक है। बाकी बदाना, शीतला माता और बाण माता तीनों प्रचलित प्रसिद्ध पूज्य है, ठीक है। तो यहाँ पे मीरा माता है, ये कोई माता नहीं है हमारे इधर राजस्थान में, तो इसका सही नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, लोक देवता गोगा जी किस शासक के समकालीन थे? तो दोस्तों महमूद गजनवी, महमूद गजनवी के साथ में इन्होंने युद्ध किया था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों छियालीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत सुमेलित है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, रामदेव जी रामदेवरा, पाबू जी कोड़ू, गोगू गोगा जी ददरेवा, मल्लीनाथ जी खरनाल। अब देखिए उसमें तो जन्म से संबंधित देखा था अपन ने, लेकिन यहाँ पे दोस्तों स्थान दे रखा है, मतलब लोक देवता से संबंधित स्थान, ठीक है। तो यहाँ पे मल्लीनाथ जी है वो खरनाल दे रखा है, जो कि इसमें गलत गलत है, ठीक है। मल्लीनाथ जी मैंने आपको बताया था अभी इनका मंदिर है वो तिलवाड़ा बाड़मेर में है, ठीक है, और वहाँ पर मल्लीनाथ पशु मेला भी बढ़ता है। खरनाल नागौर इसमें गलत दे रखा है। छह नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए सैंतालीस नंबर प्रश्न है, रूणीचा के बाबा रामदेव के अनुयायी किस पंथ के अंतर्गत समाविष्ट हैं? तो दोस्तों वो है कामड़िया पंथ है, तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए अड़तालीस नंबर प्रश्न है, करणी माता का प्रसिद्ध मंदिर किस स्थल पर स्थित है? करणी माता का प्रसिद्ध मंदिर किस स्थल पर स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों देशनोक बीकानेर में, ठीक है। तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए उनचास नंबर प्रश्न है, सेन यानी कि जो नाई होते हैं, नाई समाज की कुलदेवी के रूप में प्रसिद्ध लोक देवी कौन सी है? तो वो है दोस्तों इसमें कौन सी? तो वो है नारायणी माता, ठीक है। नारायणी माता है ये दोस्तों नाई नाई समाज की कुलदेवी है, ये आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों इसमें पचास नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी राजस्थान की लोक देवी नहीं है? तो राजस्थान की कौन सी लोक देवी नहीं है? तो देखिए आवरी माता है, करणी माता है, छींक माता है, ठीक है। लेकिन हिंडी हिडिम्बा माता ये दोस्तों राजस्थान की लोक देवी नहीं है, तो इसलिए अपना राइट आंसर द नंबर का ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। और आप सभी को पता है जो छींक माता जयपुर में है और छींच माता छः, अगर छः लगा दे छींच, ठीक है, तो छींच माता तो जाएगी बांसवाड़ा में और छींक माता है जयपुर में, करणी माता बीकानेर में, आवरी माता चित्तौड़गढ़ में। और जो हिंडी जो यहाँ पे दे रखा है हिडिम्बा माता मंदिर, तो दोस्तों ये मनाली में, मनाली यानी कि हिमाचल प्रदेश में स्थित है, ठीक है। तो the number option right answer. अब देखिए पचास प्रश्न तो हो गए, पचास और बाकी है दोस्तों, हिम्मत मत हारना, पचास के पचास आपको देखने हैं, ठीक है। आगे देखिए लोक देवता मल्लीनाथ जी का मंदिर है वो कहाँ पर है? लोक देवता मल्लीनाथ जी का मंदिर है वो कहाँ पर है? तो मैंने आपको बताया था अभी तिलवाड़ा बाड़मेर में, ब नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है हरिराम जी बाबा, हरिराम जी बाबा के संदर्भ में कौन सा युग्म संगम है? तो कौन सा युग्म इसमें सही है? तो देखिए हर हरिराम जी का जो मंदिर है वो दोस्तों जोरडा नागौर में स्थित है, ठीक है। और सर्प रक्षक देव देवता है हरिराम जी, इनका मेला है वो भाद्रपद शुक्ल पंचमी को बढ़ता है और मंदिर में सांप की बाम्बी की यानी कि सांप का जो बिल होता है उसकी पूजा की जाती है। तो यहाँ पे देखिए कौन सा युग्म संगम संगम है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा? तो देखिए मैंने अभी आपको बताया जो सर्पदंश यानी कि इलाज सर्पदंश का, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन बिल सॉरी ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए तिरपन नंबर प्रश्न है, राजस्थान की कौन सी विख्यात लोक देवी का संबंध चूहों से है? तो वो है करणी माता, करणी माता, ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करणी माता के मंदिर में चूहों को काबा बोलते हैं, तो इसका राइट आंसर बे नंबर ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए प्लेग रक्षक व ऊँटों के देवता के रूप में प्रसिद्ध लोक देवता हैं, तो वो है पाबूजी, बे नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए लोक देवी जीर्ण माता का मंदिर स्थित है, तो ये कहाँ पर है? तो ये है दोस्तों रेवासा ग्राम सीकर में, रेवासा ग्राम सीकर में जीर्ण माता का मंदिर है वो स्थित है। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए निम्न में से किस देवी को शिशु रक्षक लोक देवी माना जाता है? शिशु रक्षक लोक देवी कौन सी माता को माना जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है इसमें, वो है महामाया माता, ठीक है। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, महामाया माता, ठीक है। कैसे लगे प्रश्न, समझ में आ रहा है कुछ, ठीक है, या फिर ऐसे चल रहे हो? बहुत ही अच्छे अच्छे प्रश्न है दोस्तों, रोजाना हमारे साथ में चलोगे तो आपको खूब मजा आएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आगे देखिए दोस्तों इसमें सत्तावन नंबर प्रश्न है, सुमेलित कीजिए। एक तरफ है दोस्तों लोक देवता और दूसरी तरफ है प्रमुख तीर्थ स्थल। अब यहाँ पे देखिए मैंने आपको बताया दोस्तों पाबूजी, पाबूजी का जो मुख्य तीर्थ स्थल है वो कोलूमंड गांव फड़ौदी जोधपुर में है, तो यानी कि चार का सी हो जाएगा। तल्लीनाथ जी का मैंने अभी ये बताया कि पांचोटा गांव जालोर में इनका मुख्य तीर्थ स्थल है और मल्लीनाथ जी का बाड़मेर में है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। मल्लीनाथ जी का तो तिलवाड़ा बाड़मेर में है और तल्लीनाथ जी का दोस्तों कहाँ पर है, तो दोस्तों पांचोटा जालोर में इनका मुख्य मंदिर है। तेजाजी, तेजाजी का दोस्तों मुख्य मंदिर है वो है परबतसर नागौर में, ठीक है, और मेला भी यहीं बढ़ता है। और देवनारायण जी का दोस्तों मुख्य मंदिर है आसिंद भीलवाड़ा में। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा A B D C, A B D C, यानी कि एक दो चार तीन किस में है, इसमें तो गलत दे रखा है, ठीक है, तो इसका राइट आंसर कर लेना दोस्तों, सॉरी ये रहा ना A B D C, A B D C, A number का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ए बी डी सी, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, मल्लीनाथ जी का आ, मंदिर है, तो मल्लीनाथ जी का मंदिर है वो कहाँ पर है, तो मैंने भी आपको बताया बाड़मेर में है मल्लीनाथ जी का मंदिर, तिलवाड़ा बाड़मेर में। नेक्स्ट है, जैसलमेर नरेश की कुलदेवी के रूप में किस देवी को पूजा जाता है या पूजा करते हैं? जैसलमेर के नरेश कुलदेवी के रूप में किस देवी की पूजा करते हैं? तो दोस्तों कौन सी देवी की पूजा करते हैं, तो वो है इसमें स्वांग्या माता की पूजा करते हैं। तो इसका राइट आंसर ब नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, स्वांग्या माता। देखिए जैसलमेर के भाटी राजवंश की कुलदेवी है स्वांग्या माता। और दोस्तों सुगन चिड़ी के हाथ में मुड़ा हुआ भाला, ठीक है, ये जैसलमेर के राज चिन्ह में है, ठीक है, और इसलिए सुगन चिड़ी को स्वांग्या माता का प्रतीक भी माना जाता है। और ये प्रश्न परीक्षा में पूछा जा चुका है सुगन चिड़ी के नाम से, ठीक है, सुगन चिड़ी को स्वांग्या माता का प्रतीक माना जाता है और इसका मुख्य मंदिर है ये दोस्तों जैसलमेर में बना हुआ है, ठीक है, बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, गोगामेड़ी स्थित है, तो दोस्तों कहाँ पर है, तो ये हनुमानगढ़ जिले में स्थित है दोस्तों गोगामेड़ी। आगे देखिए दोस्तों, इसमें इकसठ नंबर प्रश्न है, तेजाजी का मुख्य तीर्थ स्थल कहाँ पर है, तो दोस्तों तेजाजी का मुख्य तीर्थ स्थल है खड़नाल नागौर में। तो इसका राइट आंसर है द नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ पे मुख्य तीर्थ स्थल पूछा है तो दोस्तों खड़नाल नागौर, ठीक है। आगे देखिए, लोक देवता गोगा जी के थान सामान्यतः किस पेड़ के नीचे पाए जाते हैं, तो दोस्तों खेजड़ी के पेड़ के नीचे पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए दोस्तों यहाँ पे सुगन चिड़ी को किस लोक माता के रूप में यानी कि स्वरूप में माना जाता है? ठीक है, देखिए मैंने अभी आपको बताया दोस्तों सुगन चिड़ी, ठीक है, को स्वांग्य माता का प्रतीक माना जाता है। और यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है कि सुगन चिड़ी को किस लोक माता का स्वरूप माना जाता है? तो दोस्तों ये माना जाता है स्वांग्य माता का। तो इसमें ब नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों इसमें चौसठ नंबर प्रश्न है, लोक देवता रामदेव जी ने किस सन में जीवित समाधि ली थी? लोक देवता रामदेव जी ने किस सन में जीवित समाधि ली थी? तो दोस्तों चौदह सौ अट्ठावन ईस्वी में, चौदह सौ अट्ठावन ईस्वी में दोस्तों रामदेव जी ने जीवित समाधि ली थी। आगे देखिए दोस्तों इसमें पैंसठ नंबर प्रश्न है, जाहर पीर के नाम से कौन से लोक देवता जाना, कौन से लोक देवता को जाना जाता है? तो जाहर पीर के नाम से दोस्तों गोगा जी को जाना जाता है। ठीक है, तो इसमें बे नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए छियासठ नंबर प्रश्न है, लोक देवता का कौन सा युग में बालीनाथ का शिष्य था? लोक यहाँ पे देखिए, सॉरी, लोक देवताओं का कौन सा युग में बालीनाथ का शिष्य था? यानी कि बालीनाथ के शिष्य कौन कौन थे इनमें से? तो दोस्तों हड़बू जी और रामदेव जी, हड़बू जी और रामदेव जी, ये दोनों के दोनों लोक देवता हैं। ये दोस्तों बालीनाथ जी के शिष्य थे। बे नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों 67 नंबर प्रश्न है, निम्न में से किस लोक देवी को थार की वैष्णो देवी कहा जाता है? तो दोस्तों थार की वैष्णो देवी किसको कहा जाता है? तो आप सभी को पता है दोस्तों, ये तो ये तो बताने की जरूरत भी नहीं है, वो है दोस्तों तनोट माता। तनोट माता को दोस्तों थार की वैष्णो देवी कहते हैं और बीएसएफ के जवान इनकी पूजा करते हैं, इन्हें रुमाल की देवी भी कहते हैं और इनका मुख्य मंदिर तनोट जैसलमेर में है। तो इसका राइट आंसर है द नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों इसमें धोला देवी, सॉरी धोलागढ़ देवी का मंदिर किस जिले में स्थित है? धोलागढ़ देवी का मंदिर किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों ये अलवर जिले में है धोलागढ़ देवी का मंदिर। और जिलानी माता का मंदिर भी कहाँ पर है? अलवर जिले में। आगे देखिए दोस्तों किस लोक देवता की स्मृति में तिलवाड़ा का मेला भरता है? तो दोस्तों मल्लीनाथ जी की स्मृति में तिलवाड़ा बाड़मेर में पशु मेला भरता है। ठीक है, आगे देखिए नेजा है, तो दोस्तों नेजा किसको बोलते हैं? तो दोस्तों नेजा रामदेव जी की जो पचरंगी पत्रका है, जो पचरंगी पताका है यानी कि झंडा है, उसको बोलते हैं दोस्तों नेजा। ए नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर है, हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों इसमें इकहत्तर नंबर प्रश्न है, राजस्थान के किस लोक देवता, देखिए राजस्थान के किस लोक देवता के माता पिता का नाम हंसा देवी और लोहट जी था? बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि राजस्थान के कौन से लोक देवता के माता पिता का नाम हंसा देवी और लोहट जी था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जाम्भोजी के माता पिता का नाम हंसा देवी और लोहट जी था। छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थानी लोकगीतों में गाए जाने वाला नेतल का भरतार किस लोक देवता के संदर्भ में है? तो दोस्तों नेतल का भरतार यानी कि नेतल का पति कौन है? तो वो है दोस्तों रामदेव जी। तो इसमें छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, लांगुरिया नृत्य होते हैं। तो दोस्तों लांगुरिया नृत्य है ये केला देवी के मंदिर में किए जाते हैं। तो इसका राइट आंसर ब नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? एक तरफ लोक देवता है और दूसरी तरफ मुख्य स्थल है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों गोगा जी, गोगा जी का दोस्तों यहाँ पे गोगा मेडी मुख्य स्थल है, बिल्कुल सही है। मल्लीनाथ जी का दोस्तों मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था, तिलवाड़ा बाड़मेर में है, पिचिया के यहाँ पे गलत दे रखा है। पाबू जी का कोलूमंड जोधपुर में बिल्कुल सही है। तेजा जी का परबतसर ये भी सही है। तो इसका बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए पिचहत्तर नंबर प्रश्न, देखिए निम्न में से असत्य कथन को पहचानना है कि इनमें से कौन सा असत्य कथन है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, राम लोक देवता बाबा रामदेव जी का जन्म पोखरण के पास रुणिचा ग्राम में हुआ था। तो पहला ही इसमें गलत हो जाएगा दोस्तों। रामदेव जी का जन्म है वो उंडू कश्मीर बाड़मेर में हुआ था। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन है वो गलत दे रखा है। आगे देखिए, बाबा रामदेव को यानी कि लोक देवता बाबा रामदेव बोलेंगे तो अपने वाला रामदेव हो जाएगा पतंजलि वाला, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए लोक देवता रामदेव जी को कृष्ण अवतार के रूप में और मुस्लिम रामसा पीर के रूप में पूजते हैं, बिल्कुल सही है। हाथ में भाला लिए एक घुड़सवार बाबा रामदेव का प्रतीक है, ये भी दोस्तों इसमें बिल्कुल सही है। आगे देखिए, बाबा रामदेव के मेले में तेरह ताली नृत्य विशिष्ट आकर्षण होता है, तो दोस्तों ये भी सही है। तो इसमें तीन तो सही है, पहला ही गलत हो जाएगा इसमें। तो ए नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा पिचहत्तर नंबर प्रश्न का। दोस्तों पच्चीस प्रश्न और बाकी हैं, हिम्मत मत हारना, सौ के सौ प्रश्न देखने हैं। आगे देखिए, लाछा गुजरी की गायें चोरी हो जाने पर किस लोक देवता ने उसकी सहायता की थी? तो वो की थी दोस्तों तेजाजी ने। किसने? तेजाजी ने। The number का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, इसमें अलवर क्षेत्र की लोक देवी के रूप में किसे मान्यता प्राप्त है? अलवर क्षेत्र की लोक देवी के रूप में किसे मान्यता प्राप्त है? तो वो है दोस्तों जिलानी माता। छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, जाहर पीर के नाम से कौन से लोक देवता को जाना जाता है? जाहर पीर के नाम से कौन से लोक देवता? तो गोगा जी को जाना जाता है। The number option सही उत्तर। आगे देखिए, राजस्थानी लोक गीतों में गाए जाने वाला नेतल का भरतार, ये दोस्तों रामदेव जी, ठीक है, प्रश्न रिपीट हुआ है। तो कोई प्रश्न रिपीट हो जाता है तो दोस्तों कोई बात नहीं, उसमें कोई नुकसान नहीं हो जाएगा आपका, बल्कि बढ़िया है।
प्रश्न रिपीट हो रहा है तो आपको कंफर्म याद हो जाएगा वो, ठीक है। एक दो प्रश्न रिपीट हो रहे हैं, बाकी और कोई नहीं आएगा इसमें। देखिए, भारतीय डाक विभाग द्वारा जारी फर है, भारतीय डाक विभाग द्वारा जारी जारी फड़ है तो वो कौन सी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कौन सी? तो देवनारायण जी की फड़, ठीक है। तो इसमें the number का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, इक्यासी नंबर प्रश्न है, राजस्थान के लोक साहित्य में किस देवी देवता का गीत सबसे लंबा है? तो वो है दोस्तों इसमें जीर्ण माता, जीर्ण माता का गीत है वो सबसे लंबा है। नेक्स्ट है, लोक देवी जीर्ण माता का मंदिर है तो ये कहाँ पर है? तो ये सीकर में है। बयासी का स नंबर का ऑप्शन, रेवासा ग्राम सीकर में। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो दोस्तों ये देखिए मल्लीनाथ जी पिचियाक, ठीक है। आगे देखिए, जेतमलोत राठौड़ को किस लोक देवता के नाम से जाना जाता है? तो किस लोक देवता के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों आलम जी के नाम से जाना जाता है। तो इसमें ब नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए पिचासी नंबर प्रश्न है, भूरिया बाबा आराध्य देवता हैं, तो भूरिया बाबा किसके आराध्य देवता हैं? तो दोस्तों गोडवाड़ के मीणाओं के, गोडवाड़ के मीणाओं के आराध्य देवता हैं भूरिया बाबा। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, क्षेत्रपाल, क्षेत्रपाल राजस्थान की संस्कृति में एक महत्वपूर्ण पहलू रहा है। तो दोस्तों क्षेत्रपाल का मतलब क्या होता है? तो क्षेत्रपाल का मतलब होता है ग्राम देवता के रूप में। तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए, सांबर झील में निम्न में से किस देवी का मंदिर स्थित है? तो सांबर झील में कौन सी देवी का मंदिर है? तो शाकंभरी माता का मंदिर है सांबर झील में। The number का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, किस माता को गिरवा क्षेत्र की वैष्णो देवी के रूप में जाना जाता है? किस माता को गिरवा क्षेत्र की वैष्णो देवी के रूप में माना जाता है? तो वो है दोस्तों इस, इसमें नीमज माता, ठीक है। कौन सी माता? नीमज माता, ठीक है, याद रखना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों 89 नंबर प्रश्न है, हाडाओं की, जो हाडा राजपूत होते हैं ना, तो उनकी बात कर रहा हूं मैं। हाडाओं की कुलदेवी है तो वो कौन सी है? तो वो है दोस्तों इसमें आशापुरा माता। तो ब नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नब्बे नंबर प्रश्न है इसमें देखिए, वे लोक देवता जो धनी लोगों को लूटकर अपना धान गरीबों और जरूरतमंदों में बांट दिया करते थे। वे लोक देवता जो धनी लोगों को लूटकर उनका धान गरीबों और जरूरतमंदों में बांट दिया करते थे, तो उनका नाम था दोस्तों डूंगर जी और जवाहर जी। तो इसका सही नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। नाम तो सुना ही होगा आपने डूंगर जी और जवाहर जी का, थोड़ा बता ही देता हूँ, चलो बात ही आ गई तो बता देता हूँ। एक स्थान है दोस्तों जिसका नाम है बाठोट, पाटोदा कहाँ पर है? तो ये दोस्तों सीकर जिले में है, बाठोट पातोदा, ठीक है। ये डूंगर जी और जवार जी हैं, ये बाठोट पातोदा गांव के सामंत थे तथा अमीरों को लूटकर उनका धन है वो गरीबों में बांट दिया करते थे। इन्हें अंग्रेजों की नसीराबाद की छावनी लूट ली थी और इनके जो प्रमुख सहयोगी थे वो थे दोस्तों लोहट जी जाट और करणा जी मीणा। ये दोनों आपको याद रखना है, लोहट जी और करणा जी, ये दोनों इनके सहयोगी थे डूंगर जी और जवाहर जी के, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों इक्यानवे नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन लोक देवता में नहीं आते हैं? तो दोस्तों लोक देवता में कौन से इसमें नहीं आते हैं? तो दोस्तों आपने सुना होगा कि एक कहावत है लोक देवता की प्रचलित है, पाबू हड़बू रामदेव मांगलिया मेहा, पांचों पीर पीर पधार जो गोगा जी जेहा। तो दोस्तों कौन कौन से लोक देवता हैं? तो पाबू जी, हड़बू जी, रामदेव जी, मेहा जी और गोगा जी, ये पांच पीर हैं। इनके अलावा दोस्तों और कोई भी है वो राजस्थान के लोक देवताओं में नहीं आते, ठीक है, देवता हैं। अब देखिए वैसे इस प्रश्न को देखा जाए तो वैसे तेजा जी भी हैं, गोगा जी भी हैं, पाबू जी भी हैं, लेकिन यहाँ पे देखिए गणेश जी और तेजा जी दे रखे हैं। हालांकि अगर तेजा जी आता और गणेश जी के स्थान पे अगर रामदेव जी आ जाता तो अपना ये प्रश्न है वो तेजा जी को गलत करना पड़ता अपने को, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे अपने को गलत करना पड़ेगा किसको, गणेश जी को, ठीक है। तो ये अपना राइट आंसर इसमें क्या हो जाएगा, बी नंबर का ऑप्शन गणेश जी, ठीक है। आगे देखिए इसमें इक्यानवे नंबर प्रश्न है। अब देखिए पंच पीरों में शामिल नहीं है, तो दो जो पांच पीर हैं जो मैंने अभी आपको बताए हैं, पाबू हड़बू रामदेव मांगलिया मेहा, पांचों पीर पधारजो गोगा जी जेहा, पाबू जी हड़बू जी रामदेव जी मेहा जी और गोगा जी, ये पांच पीर है। देखिए सेम टू सेम प्रश्न आ गया, यहाँ पे तेजा जी दे रखा है तो अपने को इसमें गलत करना पड़ेगा इसको, ठीक है। तो the number का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए गोगा जी का जन्म है वो कहाँ हुआ था? तो सबको पता होना चाहिए दोस्तों, गोगा जी का जन्म तो गोगा मेडी हन सॉरी चूरू ददरेवा, चूरू ददरेवा में गोगा जी का जन्म हुआ था, ठीक है। ये आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। गोगा जी का जन्म स्थान ददरेवा चूरू, ठीक है। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है सर्पदंश इलाज के लिए कौन से देवता पूजे जाते हैं? तो दोस्तों कौन से देवता पूजे जाते हैं? तो वो है गोगा जी, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए पोखरण में कुख्यात भैरव के प्रबल उत्पादों का समूल विनाश करने वाले थे, तो वो कौन थे? तो वो थे दोस्तों रामदेव जी। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 96 नंबर प्रश्न है, लोक देवता वीर तेजाजी का जन्म स्थल है, तो वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों नागौर खड़नाल। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। करणी माता का मंदिर है तो दोस्तों देशनोक बीकानेर में है, बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, राजस्थान का वह लोक देवता जिसने महमूद गजनवी से युद्ध किया, तो वो थे गोगा जी, बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, गायों की रक्षा में अपने प्राणों उत्सर्ग करने वालों में कौन प्रसिद्ध हैं? तो दोस्तों गोगा जी, पाबू जी और तेजा जी, ये तीनों ही हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये सभी, द नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, तेरह ताली नृत्य किस देवी देवता की प्रार्थना में किया जाता है? तो रामदेव जी के आराधना में किया जाता है ये तेरह ताली नृत्य। हो गए सौ प्रश्न राजस्थान के लोक देवता और लोक देवी से संबंधित प्रश्न कैसे लगे कमेंट करके जरूर बताना। और दोस्तों Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन को दबाना, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करना। अगर आपने और भी टॉपिकों के सौ सौ प्रश्न देखने हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा टॉपिक वाइज टॉप हंड्रेड क्वेश्चन, इस नाम से वहाँ फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहाँ जाके सारे के सारे वीडियो देख डाल देख लीजिए सारे के सारे और अपनी तैयारी का स्तर जांचते रहिए। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।